नमस्कार दोस्तों, IAS PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो BPSC और सीडीपीओ की डेट यूट्यूब और Telegram पे फैली हुई है, क्या वो सही है, और अगर से वो डेट सही नहीं है तो क्या एक्सपेक्टेड डेट हो सकती है। फ्रेंड्स, पिछले एक दो दिन से आप Telegram और यूट्यूब पे BPSC और सीडीपीओ को डेट्स को लेकर काफ़ी चर्चा सुन रहे होंगे। कुछ लोग का कहना है कि सीडीपीओ पोस्टपोन हो रहा है, कुछ बोल रहे हैं कि नहीं हो रहा है। इस बीच कल डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह जी का कल एक पोस्ट आया जिसमें उन्होंने बताया कि 67 BPSC जो है वो 17 अप्रैल तक हो सकती है और सीडीपीओ जो है वो 24 अप्रैल तक हो सकता है, और इस चीज़ की जानकारी BPSC 20 जनवरी तक अपने वेबसाइट पे दे सकती है। दोस्तों, बहुत लोग मुझसे पूछ रहे हैं क्या ये डेट सही है कि नहीं सही है। अब मैं ये नहीं बोल सकता हूँ कि ये डेट 100% सही है या गलत है, बट जैसा कि आप जानते हैं कि जो लोग सिस्टम में हैं, जो लोग एडमिनिस्ट्रेशन में हैं, उनको बहुत कुछ चीज़ें पहले पता चल जाती हैं, उनको बहुत चीज़ों का आइडिया पहले हो जाता है। तो जो इनसाइडर न्यूज़ है, इनसाइडर इन्फो है, उसके थ्रू बहुत सी इन्फॉर्मेशन जो होती है वो जनरली सही निकलती है। प्लस दो दिन पहले दैनिक भास्कर में आपने एक न्यूज़ पढ़ा होगा कि BPSC में काफ़ी अधिकारियों को कोरोना हो गया है और 67 PT जो है वो अप्रैल तक हो सकती है। हालांकि इसमें सीडीपीओ के बारे में कोई बात नहीं की गई है कि सीडीपीओ पोस्टपोन होगा कि नहीं होगा, लेकिन जैसा कोविड का सिचुएशन लग रहा है उस हिसाब से एग्ज़ाम पोस्टपोन होने के काफ़ी चांसेस बन रहे हैं। क्योंकि कुछ दिन पहले आईआईटी कानपुर के प्रोफेसर अग्रवाल ने भी ये बोला है कि कोविड का जो इंटेंसिटी है, कोविड का जो पीक है वो मिड मार्च तक डाउन हो सकता है। तो मोर और लेस मिड मार्च तक नंबर्स काफ़ी कम आ सकते हैं। तो इस हिसाब से गवर्नमेंट का फेब में भी काफ़ी शेड्यूल टाइट है, तो सीडीपीओ हो सकता है कि ना हो। और, और BPSC का ये सोचना होगा कि अगर वो कोई एक डेट अभी दे तो वो श्योर शॉट उसी डेट पे एग्ज़ाम करा दे। वैसे भी एग्ज़ाम के डेट्स कई बार बढ़ चुके हैं। ये एग्ज़ाम 2021 में होने वाला था, अब ये 2022 में आ चुका है, वो भी 2022 के मिड में आ जाएगा, ये अगस्त अप्रैल और मई तक होगा। तो, तो इसलिए BPSC का ये कोशिश रहेगी कि अगर वो कोई एक डेट दे तो वो श्योर शॉट डेट रहे, वो फिर से पोस्टपोन ना हो। इसीलिए मुझे नहीं लगता कि BPSC कोई जल्दीबाजी करेगा एग्ज़ाम कराने में, वो टाइम देगा एग्ज़ाम के लिए। अप्रैल 17 एक परफेक्ट डेट हो सकती है, बट क्या ये सही डेट है इसको अभी बोला नहीं जा सकता जब तक BPSC अपनी तरफ से कोई बात ना कर दे। तो इन सब चीज़ों से अगर आप निष्कर्ष निकालें तो अभी इस वक्त ये बोला नहीं जा सकता कि एग्ज़ाम कब होगा, बट ये सच है कि एग्ज़ाम दो ढाई महीने में हो जाएगा। तो जब तक BPSC अपना कोई डेट अनाउंस नहीं करती है, आप वही डेट मान के चलिए जो अभी तक आपको पता है। दोस्तों, मैं जानता हूँ कि EXAM DATE में अनसर्टेनिटी जो है उसकी वजह से पढ़ाई का फ्लो टूट जाता है, बच्चे फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, बच्चे निराश हो जाते हैं, बच्चे हताश हो जाते हैं। लेकिन मैं आपसे बोलूँगा, अपने एक्सपीरियंस से बोलूँगा कि ये वक्त जो है वो स्ट्रांग रहने का है, ये वक्त हताश और निराश होने का नहीं है। इस वक्त आपको टूटना नहीं है, क्योंकि जो लोग इस वक्त टूट जाएंगे उनका फोकस बहुत बिगड़ जाता है। फिर क्या होता है कि एग्ज़ाम की डेट तुरंत अनाउंस हो जाती है, तो आपके पास टाइम बहुत कम रह जाता है प्रिपेयर करने का। तो इस वक्त आप अपना पूरा फोकस एग्ज़ाम के प्रिपरेशन में लगाइए। दो ढाई महीने में एग्ज़ाम होना ही होना है, और, और कोशिश करिए कि इस बार कोई ना कोई आपको सीट मिल ही जाए। इतना गोल्डन अपॉर्चुनिटी जो है वो फिर से शायद ना आए, इसलिए आप अपना पूरा जोर लगाइए, आप अपना पूरा मेहनत करिए। IAS PCS Pathshala हर तरीके से आपके साथ है। हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपको क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड हो सके और आपका 67 BPSC प्री होए या फिर आप UPPSC दे रहे हैं या फिर आगे का एग्जाम जो भी आप टारगेट कर रहे हैं उसमें आप सफल हों। तो तब तक के लिए friend, thank you and God bless you all.